दोस्तों नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। न्यूज़ क्लिक के कार्यक्रम NewsManthan में आपका स्वागत है। मैं हूँ Urmilesh. इस बीच में दोस्तों गुजरात को लेकर दो किस्म के ओपिनियन पोल या सर्वे, जो भी आप कह लीजिए, चुनाव सर्वेक्षण आए हैं। चुनाव सर्वेक्षणों को लेकर भारत में बहुत यकीन करना बहुत कठिन काम है, लेकिन पूरी तरह इनकार करना, नज़रअंदाज करना भी कोई अच्छी बात नहीं है। एक पत्रकार के रूप में मैं ओपिनियन पोल्स को बहुत गंभीरतापूर्वक नहीं लेता, क्योंकि वो ओपिनियन क्रिएट करने के काम ज़्यादा आते हैं। लोगों के बीच, समाज के बीच, मतदाताओं के बीच ओपिनियन बनाते हैं। लेकिन वो ऐसा भी नहीं कर सकते कि जो बिल्कुल पार्टी हार रही हो, बिल्कुल हारना तय हो, उसको वो जिता दें। ऐसा भी कम होता है। हालाँकि ऐसा भी कुछ एक जगहों पर हुआ है। लेकिन बहरहाल चूंकि दोनों ओपिनियन पोल आए हैं तो मैं जिक्र कर दूं, बगैर उनकी फाइंडिंग्स या उनके सर्वे पर कोई कटाक्ष किए, कोई अपनी ओर से कमेंट किए, जो वो कह रहे हैं हम उसको कोट करने जा रहे हैं बस। और ये एक तो CSDS Lokniti का सर्वे है और दूसरा ABP सी वोटर का है। इनकी जो फाइंडिंग्स हैं वो इम्पॉर्टेंट हैं दोस्तों। तो आपके सामने पहले गुजरात पर चुनाव सर्वेक्षण अभी क्या कह रहे हैं, इन आप हो सकता है आपने कुछ को देखा हो, कुछ को सुना हो। लोकनीति CSDS आमतौर पे गंभीर सर्वे करते हैं और शोध और आ, सर्वेक्षण का जो कंटेंट या कंपोनेंट होता है वो ज़्यादा होता है। इसमें इन लोगों ने कहा है कि गुजरात में आमतौर पे लोग मौजूदा सरकार के खिलाफ नहीं हैं। उनका तो मानना है कि नौजवानों में उनचास फीसदी लोग सरकार को अच्छा काम करता हुआ बता रहे हैं। महिलाओं में छप्पन फीसदी लोग संतुष्ट हैं सरकार से। आदिवासियों में चालीस परसेंट लोग खुश हैं। गुजरात में आपको बता दें कि आदिवासियों की एसटी की जो पॉपुलेशन है चौदह दशमलव आठ फीसदी है। किसानों के बारे में उनका कहना है कि आधे से कुछ अधिक किसान, यानी आबादी में इक्यावन परसेंट किसान मौजूदा सरकार से खुश हैं। और मुस्लिम आबादी जो है वो चालीस परसेंट मुसलमान भी सरकार से संतुष्ट हैं और दस परसेंट मुसलमान टोटल गुजरात की आबादी में हैं। तो ये एक फाइंडिंग है जो एक सीरियस ऑर्गेनाइजेशन की है, जो इस तरह की चुनावी सर्वेक्षण भी करता है। टेलीविज़न के लिए सर्वे करने वाले एक, एक कंपनी है सी वोटर।
इनका कहना है कि छप्पन परसेंट लोग जनता जो है BJP के पक्ष में है, कांग्रेस के पक्ष में 17 परसेंट है, एबीपी आम आदमी पार्टी के पक्ष में 20 परसेंट है। अब ये चौंकाने वाला सर्वे है। बहरहाल आप सुन लीजिए, इसके बाद मैं असल कहानी पर आता हूँ। और BJP की को सीटें ये दे रहे हैं 131 से लेकर एक सौ उनतालीस। आपको बता दें कि टोटल गुजरात की सीटें एक सौ बयासी हैं। कांग्रेस को 31 से उनतालीस दे रहे हैं, आम आदमी पार्टी को 7 से 15 दे रहे हैं, अन्य को 2 दे रहे हैं। अब ये बताना आपको बहुत ज़रूरी है कि 2017 का चुनाव, जो पिछला चुनाव हुआ था, उसमें किसको कितनी सीटें थी। तो सतहत्तर सीटें कांग्रेस ने हासिल किया था पिछले इलेक्शन में 2017 के, और BJP को सीटें आई थी 99, यानी फासला सिर्फ 20 का था, 20 का। और दोनों के जो परसेंटेज ऑफ वोट्स हैं, कांग्रेस को 41.4 परसेंट वोट मिले थे और BJP को 49 परसेंट वोट मिले थे। और बड़ी दिलचस्प बात यह है कि चुनाव के बाद कांग्रेस पार्टी ने, जो कि एक तरह से वो जीतते हुए हार गई, और लोग बताते हैं कि सूरत और पोरबंदर के इलाके में अगर ऑल ऑफ सडन चेंजेज ना आए होते आ, वोटर्स के पैटर्न में, ऐसा माना जाता था कि कांग्रेस को बहुत अच्छी सीटें मिलेंगी, लेकिन अचानक ख़राब स्थिति हो गई, उसके बहुत सारे कारण बताए गए। तो लोगों का कहना है, आकलन करने वालों का, गंभीर चुनाव विश्लेषक विश्लेषक जो हैं उनका भी, कि कांग्रेस चुनाव जीत भी सकती थी, लेकिन BJP ने माइक्रो मैनेजमेंट किया बहुत लास्ट में, और बहुत सारे और तिकड़म किए गए और किसी तरह से चुनाव निकल गया 2017 का। लेकिन कांग्रेस पार्टी ने 2017 के चुनाव के बाद अगर आप देखें तो गुजरात को बिल्कुल इग्नोर किया, या यूँ कहा जाए गुजरात में अपने संगठन पर, अपने विस्तार पर उसने काम ही नहीं किया। और दुर्भाग्य की उसके बहुत महत्वपूर्ण नेता अहमद पटेल, अहमद पटेल, उनका बहुत दुर्भाग्यजनक परिस्थितियों में कोरोना के दौरान निधन हो गया। उसके बाद तो कांग्रेस पार्टी गुजरात में लगता है कि बिल्कुल अनाथ हो गई, बल्कि उसको मैं भोजपुरी शब्द यूज करूँ तो टूअर हो गई। और केंद्रीय नेतृत्व से आला कमान जिसको आप कहते हैं कांग्रेस वाले, उस आला कमान की तरफ से किसी ऐसे दमदार बड़े नेता को बागडोर नहीं सौंपी गई गुजरात की एक प्रभारी के तौर पे, जो भारतीय जनता पार्टी की चुनौती को फेस कर सके, और फेस करने के अलावा कांग्रेस को जो लगभग चुनाव जीत चुकी थी 2017 का या जीतते हुए हार गई थी, उसको दिग्विजय की तरफ ले जाए। दिग्विजय सिंह की बात मैं नहीं कर रहा हूं, मैं चुनाव जीतने की बात कर रहा हूं कि चुनाव जीतने के करीब ले जाए, चुनाव जीता दे कांग्रेस को, ये स्थिति कम से कम नहीं आई थी। और दोस्तों, इन स्थितियों में एक बड़ा सवाल आज गुजरात के बारे में पूछा जा रहा है। जो गुजरात 1995, 1995 से लगातार भारतीय जनता पार्टी के शासन में है, गुजरात में क्या-क्या हुआ इसके बारे में अगर हम बताना शुरू करें तो बहुत वक्त लग जाएगा। गुजरात में ऐसी ऐसी घटनाएं हुई जिनसे भारतीय राजनीति न सिर्फ प्रभावित हुई, बहुत बड़े-बड़े उलटफेर हुए। तो 1995 से जो पार्टी लगातार बनी हुई है, मुख्यमंत्री सिर्फ बदलते रहे हैं लेकिन पार्टी का शासन बरकरार रहा है। तो क्या माना जाए कि इतनी नाराजगी, हालाँकि ये सर्वे नहीं दिखा रहे हैं कि नाराजगी है लोगों में, लेकिन जो अखबारी खबरें हैं और खासकर गुजरात के भी अखबार, अगर कुछ एक को छोड़ दिया जाए तो बहुत सारे गुजरात के भी अखबार हैं जो तमाम दबावों के बावजूद भी कई बार सच दिखा देते हैं और उसमें भी ये चीज़ें आ रही हैं। मोरबी का अभी जो हादसा हुआ, मोरबी के हादसे पर भी जिस तरह का आक्रोश लोगों में दिखाई दे रहा है, किसानों में जो आक्रोश दिखा था, खासकर किसान आंदोलन के दौरान, किसान आंदोलन के दौरान गुजरात के किसानों का एक हिस्सा भी यहाँ आकर के उनको समर्थन दे दिया था। और यही नहीं, लोग बताते हैं कि सौराष्ट्र में जो किसान हैं, दूसरे और इलाकों में वे भी बहुत नाराज रहे हैं। लेकिन इतनी ज़्यादा बेरोजगारी के बावजूद, इतनी ज़्यादा बेहाली और महंगाई के बावजूद अगर सरकार को, मौजूदा सरकार को लोग वाकई समर्थन दे रहे हैं, तो क्या ये माना जाए कि एंटी इनकम्बेंसी के बावजूद भारतीय जनता पार्टी गुजरात में चुनाव जीत जाएगी? क्या गुजरात में अपने 27 साल के शासन के बावजूद भारतीय जनता पार्टी फिर से शासन में आ जाएगी? ये सवाल इसलिए कि तमाम ओपिनियन पोल्स यही दिखा रहे हैं कि भाजपा का जनता में विरोध तो है, पर जीतेगी वही, क्योंकि मुख्य विपक्षी दल कांग्रेस गुजरात के चुनाव मैदान में बहुत सक्रिय और बहुत जुझारू बनकर चुनाव नहीं लड़ रही है, ऐसा इंप्रेशन है। माना जा रहा था कि चुनाव घोषणा के बाद कांग्रेस अपना अभियान बहुत तेज कर देगी, लेकिन ऐसा फिलहाल नजर नहीं आ रहा है, सिवाय इसके कि कांग्रेस पार्टी गुजरात में पांच जगहों से पांच यात्राएं निकाल रही है। जो काम उसे पांच छह महीने पहले करना था, आपको याद है आंध्र प्रदेश में जब नायडू साहब का शासन था, चंद्रबाबू नायडू का, उस वक्त राजशेखर रेड्डी ने चुनाव से पहले यात्राएं शुरू कर दी थी, पदयात्रा, और उसका उनको फायदा मिला।
तो जो काम पाँच छह महीने पहले करना था वो पार्टी आज कर रही है। इधर आम आदमी पार्टी ने अपनी पंजाब विजय से उत्साहित होकर के गुजरात में अपना राजनीतिक अभियान बहुत तेज कर दिया है। उसकी पूरी पार्टी मशीनरी और पूरी पूरी पार्टी मशीनरी जब मैं कह रहा हूं तो दिल्ली की भी और पंजाब की भी इन दिनों गुजरात में लगी है। चुनाव दो राज्यों में हो रहे हैं, पर आम आदमी पार्टी ने हिमाचल को लगभग छोड़ दिया है और अब सिर्फ गुजरात पर उसने अपने को ध्यान उस अपने अपना केंद्रित किया है। दोस्तों, आपको याद होगा कि चुनाव की घोषणा से पहले भारतीय जनता पार्टी की अगुवाई वाली केंद्र सरकार और आम आदमी पार्टी के बीच खूब गुत्थम गुत्थी हुई थी। कुछ सप्ताह पहले दिल्ली के उप मुख्यमंत्री मनीष सिसोदिया, जो आम आदमी पार्टी के बड़े नेता हैं, उनकी कथित गिरफ्तारी को लेकर आम आम आदमी पार्टी के नेताओं और कार्यकर्ताओं ने भाजपा के खिलाफ पूरा आंदोलन इन एडवांस जैसा माहौल बना दिया था। केंद्रीय एजेंसियों के सामने उनकी पेशी भी हुई थी, पर किसी एजेंसी ने उन्हें गिरफ्तार नहीं किया। इसे आपने अपनी बड़ी विजय के रूप में पेश किया कि किस तरह तमाम घेराबंदी के बावजूद उसके नेता बेदाग साबित हुए। सिसोदिया को भगत सिंह के अवतार के रूप में पेश करने की भी कोशिश की गई। निश्चय ही इस पूरी प्रक्रिया का फायदा आम आदमी पार्टी को गुजरात में मिला, या कम से कम आदमी पार्टी के नेताओं ने इसका फायदा लेने की पूरी कोशिश की है, क्योंकि माना यह जा रहा है कि आम आदमी पार्टी, जिसकी 2017 के चुनाव में हर जगह 29 सीटों पर उसने चुनाव लड़ा था और हर सीट पर उसकी जमानत जब्त हो गई, लेकिन शायद इस बार गुजरात के चुनाव में वो स्थिति नहीं है। गुजरात के चुनाव में अपनी एंट्री से पहले आम आदमी पार्टी ने विपक्ष के दायरे में निश्चय ही स्पेस बना लिया है। इस पूरे घटनाक्रम के बारे में राजनीतिक हलकों में जो माना जा रहा है वो ये कि भाजपा और आम आदमी पार्टी के बीच में नूरा कुश्ती हो रही थी। अब आम आदमी पार्टी के नेता गुजरात में इसका फायदा उठाने की हर संभव कोशिश कर रहे हैं। इसका एक फायदा भाजपा को भी है कि उसकी कांग्रेस मुक्त राजनीति की जो मंशा है, वो कहते हैं ना कांग्रेस मुक्त भारत करेंगे, तो कांग्रेस मुक्त राजनीति की जो उसकी मंशा है शायद उसको बल मिलेगा, उसे खुशी होगी अगर गुजरात में उसका प्रतिपक्ष कांग्रेस की बजाय आम आदमी पार्टी हो जाए। अगर ऐसा राजनीतिक सूरत हाल गुजरात में उभरता है तो इसके लिए कांग्रेस की जिम्मेदारी भी कुछ कम नहीं होगी दोस्तों। अगर पिछले कुछ महीनों का हाल देखें तो जैसा कि मैंने पहले कहा कि बिल्कुल साफ दिखता है कि कांग्रेस के केंद्रीय नेतृत्व ने गुजरात को उसके प्रांतीय नेता समूहों के भरोसे छोड़ रखा था। वहां भी एक ठोस मुकम्मल प्रांतीय नेतृत्व नहीं उभर पाया था। तो कोरोना दौर में जैसा मैंने कहा कि पटेल साहब की दुर्भाग्यपूर्ण परिस्थिति में जो मौत हुई, उसके बाद कोई गाइड करने वाला व्यक्ति उसको सौंपा ही नहीं गया। तो ये मुझे लगता है कि एक बहुत बड़ी समस्या जो है कांग्रेस की गुजरात में है। दोस्तों, कांग्रेस के साथ एक और इधर एक डेवलपमेंट है कि पहले अगर आप देखें 2017 के चुनाव में जो उसको बेहतर परफॉर्मेंस मिली थी, वो एक अपसर्ज भी था और यूथ, खासकर नौजवान अलग अलग कारणों से आंदोलित थे। आपको याद होगा अल्पेश ठाकुर और हार्दिक पटेल की जोड़ी जो है काफ़ी तेज़ी से आगे बढ़ी। हालाँकि अल्पेश ठाकुर फिर भारतीय जनता पार्टी में आ गए और वो पहले आए, बहुत पहले, लेकिन हार्दिक पटेल भी हाल में कांग्रेस पार्टी को छोड़ करके भाजपा में चले गए। बीच में चर्चा थी कि कांग्रेस हार्दिक के भाजपा में जाने की कमी नरेश पटेल जैसे पटेल समुदाय के बड़े एक सोशल लीडर जो सामाजिक हैसियत अपनी रखते हैं अपनी जाति में, उनको पार्टी में लाकर आ, वो कमी पूरा करेगी। पर भाजपा ने बताया जाता है कि नरेश पटेल को भी इतना ज़रूर पटाया कि वो कांग्रेस पार्टी या आम आदमी पार्टी के साथ नहीं गए। बताते हैं कि केजरीवाल ने तो नरेश पटेल को पंजाब से राज्यसभा की सीट भी देने की पेशकश कर दी थी। कांग्रेस की सबसे बड़ी दिक्कत है कि उसके पास गुजरात में इस समय कोई एक टीम नहीं है जो मास्टर स्ट्रेटजिस्ट हो। पिछले छह सात महीने में कांग्रेस के शीर्ष नेता राहुल गांधी, जो सबसे बड़े स्टार हैं, वो गुजरात में जहाँ तक मेरी याददाश्त काम कर रही है, तीन बार गए। मोदी जी ग्यारह बार गए हैं, ग्यारह बार, और केजरीवाल तेरह बार गए हैं। तो राहुल जी की भारत जोड़ो यात्रा भी दोस्तों गुजरात के बगल से गुजरते हुए महाराष्ट्र के हलकों से होते हुए आगे निकल जा रही है, जो उनका शेड्यूल है, उनका जो रोड मैप है। इधर गुजरात की अनदेखी के लिए पार्टी नेतृत्व की जब ज़्यादा आलोचना होने लगी है, इधर काफी आलोचना भी हुई कि भाई आखिर गुजरात को कांग्रेस पार्टी इग्नोर क्यों कर रही है, क्या उसने मान लिया कि वो हार रही है? और हार रही है तो भी एक सम्मानजनक हार हो, कम से कम एक बड़ी चुनौती वो BJP को दे। तो इधर पार्टी आलाकमान ने चुनाव संचालन के लिए राजस्थान के मुख्यमंत्री अशोक गहलोत को वहाँ भेजा है या उनको ज़िम्मेदारी दी है, समय समय पर वो जाते रहते हैं। ये अलग बात है कि कुछ ही सप्ताह पहले इसी कांग्रेस पार्टी के आला कमान ने इन्हीं गहलोत साहब को बहुत बुरी तरह डिस्क्रेडिट किया, एक तरह से उनकी भद्द पिटा दी। और 2017 में यही गहलोत साहब ने कांग्रेस के लिए गुजरात चुनाव का संचालन किया था, शानदार संचालन। तो अब ऐसे में देखना यह होगा कि अशोक गहलोत कांग्रेस पार्टी के कार्यकर्ता, नेता और अलग-अलग लोगों में किस तरह अपनी अथॉरिटी को एसर्ट करते हैं और एक बेहतर संचालन का कैसे वो पूरा प्रयास करते हैं।
तो पूरी ताकत से चुनाव न लड़ने के आरोपों के जवाब में दोस्तों गुजरात कांग्रेस के नेता बताते हैं, वो भी उनका भी एक, उनकी भी एक दलील है कि इस बार वो चुनाव बिल्कुल अलग तरीके से लड़ रहे हैं। और वो क्या तरीका है? वो किसी शोर शराबे के बगैर साइलेंट कैंपेन स्ट्रेटजी के तहत माइक्रो लेवल मैनेजमेंट कर रहे हैं। हम अपने बड़े नेताओं को बाद में उतारेंगे, ऐसा उनका कहना है। प्रियंका गांधी भी होंगी और राहुल गांधी भी होंगे। प्रियंका गांधी काफी दिन गुजरात में बिताएँगी, क्योंकि आप जानते हैं कि हिमाचल का चुनाव और गुजरात का चुनाव अलग-अलग किया जा रहा है। इलेक्शन कमीशन की काफी इसको लेकर आलोचना हुई है। तो हो सकता है कि हिमाचल के इलेक्शन से खाली होने के बाद प्रियंका तत्काल गुजरात में चली जाएँ और राहुल गांधी बीच में आएँ। बहुत बड़ा राहुल गांधी पर दबाव है गुजरात कांग्रेस के नेताओं का कि वो अपनी पदयात्रा से बीच में अवकाश लेकर जरूर आएँ गुजरात। हमने टेलीफोन से कुछ कांग्रेस के गुजरात स्थित नेताओं से बातचीत भी की है और उनका कहना है कि राहुल गांधी ने उन्हें एश्योर किया है कि वो रोड शोज में आएँगे, कुछ मीटिंग्स, पब्लिक मीटिंग्स भी करेंगे, लेकिन 2017 की तरह वो नियमित रूप से चुनाव में पार्टी की अगुवाई नहीं कर पाएँगे, इतना बिल्कुल साफ है। अब देखना है दोस्तों कि ये जो माइक्रो मैनेजमेंट कांग्रेस का है, साइलेंट जो स्ट्रेटजी है कैंपेन की, वो कितना काम करती है। लेकिन अगर एंटी इनकम्बेंसी नाराजगी के बावजूद अगर भारतीय जनता पार्टी चुनाव जीतती है तो निश्चित रूप से माना जाएगा कि उसने जबरदस्त काम किया है। चुनाव जीतने के जितने तिकड़म हो सकते हैं, जितनी नेटवर्किंग हो सकती है, उसका उसने भरपूर इस्तेमाल किया है और विपक्ष ने BJP के मुकाबले उतना काम नहीं किया है। तो इन शब्दों के साथ आज इतना ही। नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल।